दोस्तो वीडियो के नीचे देख रही लाल बटन को दबा के सबस्क्राइब केजी हमारी चनल को और साथ में दोस्तो घंटी वाली बटन तो भी दबा दीजे ताकि आप देख पाए हमारी नई वीडियो को सबसे पहले है है दोस्तो अभी आप मेरी मुबाईल के स्किन पर देख करें एक है तो मुझे आप आरब शुच करना पड़ता था लॉगिन लॉगवाट मानना पड़ता था अब के आपके साथ यह वीवास होता होगा आपके विवास बीदू तिन तिन काउंट होता होंगी जैसे कि WhatsApp के दो अकाउंट है और Facebook के दो तीन अकाउंट है मतलब इसी तरीके से तो आपको भी करके मैं अलग-अलग अपना Facebook कर सकता हूं मुझे लॉगन लॉग आउट करने की जुरूरत नहीं पड़ती मेरा टाइम वेस्ट नहीं होता है टाइम बच जाता है और स्टोरेज में काफी बच जाती है तो क्लोन बनाने से मुझे दो एप इस्टॉल नहीं करने पड़ रहे है तो चलिए मैं वीडियो में बताता हूं कि आप भी आकर ऐसा क्लोन बनाना चाहते हैं और आपके पास भी इसे हमालोग हर चीज की समलोग दो तीन आइडी जो भी है तो आप कैसे क्लोन बना सकते हैं अपने किसी भी एप का तो रुस्तो इसके लिए हमको एक एप की जूरत आपको प्लेस्टोर पर मिल जाएगा असानी से या फिर निचे मैंने डिस्क्रेप्शन बॉक्स में लिंक दिया के रखा है अप उधर से चाहें तो इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो मैंने पहले से डाउनलोड किया तो इसको मैं ओपन कर लेता हूं ओपन करने बाद देखि करना होगा जैसे मिजे मूझे वाट सब बनाना है उसके बाहो चड़िए इधर से जो मुझे एप्स का क्लोण बनाना है उसको इधर से सिर्ट कर लिजिए चलिए इन पांच एप को मैंने क्लोन बनाना है तो इस तरीके से आप एक एप के दो से तीन क्लोन बना सकते हैं इसमें आगे और भी सपोर्ट आ जाएगा आप चार पांच भी कर सेकेंगे बट अभी वह सपोर्ट नहीं है अभी तो दो से तीन आप क्लोन बना सकते हैं इसमें यह देखिए WhatsApp का पहला WhatsApp का दूसरा क्लोन भी आ गया और इसकी खास बात क्या है मालूम में दोस्तों कि यह टोटली एप जैसे वर्क करता है जैसे कि माल लो चलिए इसमें WhatsApp पे चलिए मैं Facebook पर लॉग इन कर देता हूं अपना तो Facebook लॉग इन करना होगा तो मुझे यह देखने में आ रहा है कि मुझे ऐसा मालूम ही नहीं पड़ रहा है कि मैं कोई मतल़ ऐसा क्लोन एप चला रहा हूं तो यह मुझे काफी अच्छा लगा है तो मैं नहीं सुचा कि आप लोगों के साथ क्यों न सेर किया चाहिए जाए चीज क्योंकि यह प्रावलम हर किसी के साथ होती है यह क्यों प्रावलम मों के साथ जा dropped क करना एट इसका फीक्रेट कशनें निन लग लगते हैं आग twoint इसके साथ ही देखिए इधर आपको और भी option मिल जाते हैं जैसे कि अगर फिर से आप प्रेस करके हैं तो आप उसको चाहते हैं तो बेगना चाहते हैं तो आपकर करना भी काफ़ी simple है आप इंपको कुछ बता देता तो आपको सारे आप की नौटिकेशन मिल जाते हैं जैसे कि so नोटिकेशन इन सेंटर उसके साथ जो प्रकांट उब्स है तो भी ब्लॉक नौटिफिकेशन आप चाहे तो नौटिफिकेशन को ब्लॉक भी कर सकते हैं तो इस तरीके से कुछ सेटिंग और इदर से आप इधंसे पाइटन अगरे पासवर्ड वरगारी आप इसमें पाईटन पाइटन लॉक वगरह भी डाल सकते हैं इसका भी सपोर्ट दिया हुआ था कि कोई दूसरा एक्सेस ना कर पाए तो यह सब चीज फीचर इसमें दिये हुए है तो अगर दोस्तों आपका दो तीन अगर आपके पास किसी भी चीज का मनलब दो तीन अगर आप चाहते हैं कि मतलब एक ही मोबाईल में सब चीज मैनेज हो जाए आपका अची तरीके से और आपके लिए इसको अलग से डाउनलोड ना करना पड़े आप ताकि आपकी स्टोरेज बच जाए तो आप इस तरीके से करके एक क्लोन कर सकते हैं और उसको यूज़ कर सकते हैं तो यह मुझे काफी अच्छा बेस्ट अब लागा है जो कि मैं खुद यूज़ कर रहा हूं इस तरीके से तो आप इस तरीके से कर सकते हैं तो दोस्तों आप नीचे मुझे थोड़ा कामेंट करके बताइए कि अभी आप क्या करेंट आपका फेस्वुक के कितना एकाउंट है थोड़ा इसा कामेंट में आप बताइए मुझे कितने कितने एकाउंट है थोड़ा मुझे भी तुम आलों पड़े यार कितने कितने एकाउंट बनाते हैं लोग तो झाल झाल